Jai Hind दोस्तों, मैं Nirbhay आपका एक बार फिर से Tech Fully channel में स्वागत करता हूं। दोस्तों, अपने पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि रिएक्ट के अंदर बूटस्ट्रैप आप किस प्रकार से इंस्टॉल कर सकते हो, किस प्रकार से आप उसको यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर हमें Material UI जो कि हमारे फ्रंट एंड के लिए यूज होता है रिएक्ट में, हम उसे किस प्रकार से इंस्टॉल कर सकते हैं और किस प्रकार से उसके किसी भी कॉम्पोनेंट को यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कहूँगा कि अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं समय समय पर आपके लिए ऐसी ही वीडियोस लाता रहता हूँ। तो दोस्तों, बिना किसी समय बर्बादी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, ये होती है हमारी Material UI. इसके लिखा हुआ React component for faster and easier web development, build your own design system और स्टार्ट विद मटेरियल डिजाइन। इसे मैं पर्सनली यूज करता हूँ। इसको अगर आपको यूज करना है अपने प्रोजेक्ट में भी तो आप उसे किस प्रकार से करेंगे, आप उसके लिए गेट स्टार्टेड वाले बटन पर क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर आपको इंस्टॉलेशन गाइड मिलेगी और यहाँ पर आप npm install या फिर yarn का भी यूज कर सकते हैं। तो npm install वाली जो कमांड है इसको मैं कॉपी करता हूँ। ये कमांड आपने कॉपी कर ली या फिर आप इसे टाइप भी कर सकते हैं और अपना वो प्रोजेक्ट ओपन कर लीजिए जिस प्रोजेक्ट के अंदर आपको ये यूज करना है। तो उसे प्रोजेक्ट ओपन करने के बाद आपको उसी लोकेशन पर जाना जिस लोकेशन पर आपका प्रोजेक्ट है और वहां पर ये कमांड जो है वो पेस्ट कर देनी है या फिर टाइप कर देनी है। इसके बाद आपको एंटर प्रेस करना है। ये कुछ समय लेगा और उसके बाद ये इंस्टॉल हो जाएगा। कुछ समय बाद जब ये पैकेज इंस्टॉल हो जाएगा तो कुछ इस प्रकार से आपके सामने डिस्प्ले हो जाएगा। और ये चेक करने के लिए कि Material UI हमारे में इंस्टॉल हुआ है या नहीं हुआ है, आपको प्रोजेक्ट में जाना है और पैकेज डॉट जेसन फाइल को ओपन करना है। तो यहाँ पर आपको material UI slash core display हो जाएगा। अगर ये नहीं होता है तो इसका मतलब इंस्टॉल नहीं हुआ है। इसके बाद मेन पॉइंट ये आता है, अगर आपको ये यूज करना है इसका कोई कंपोनेंट तो वो आप किस प्रकार से कर सकते हैं। आप चाहें तो Material UI का फॉन्ट जो है, जो कि रोबोटो फॉन्ट ये डिफॉल्ट यूज करता है, आप उसको भी यूज कर सकते हैं। साथ में फॉन्ट आइकन आपको यूज करना है तो वो भी आप यूज कर सकते हैं। एसवीजी आइकन से आपको यूज करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। इसके लिए भी आपको यहाँ से ये कमांड कॉपी करनी है और उधर जाके पेस्ट करनी है, तो इससे आपका आइकन भी यूज होने लगेंगे। इसके बाद आपको क्या करना है कि कंपोनेंट में जाना है और किसी भी एक कंपोनेंट को आप चूज कर लीजिएगा। जैसे कि मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ फिलहाल यहाँ पर नेविगेशन में कुछ, मैं ऐप बार पे जाता हूँ। ऐप बार में यहाँ पर कुछ इस प्रकार से डिस्प्ले हो रहा है। मैं इसके पूरे सोर्स फोल्डर को, सोर्स कोड को कॉपी कर लेता हूँ। सोर्स कोड कॉपी करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है। कॉपी जैसे ही हो जाएगा आपको अपने किसी भी कंपोनेंट में जहाँ आपको यूज करना है वहां आप इसे पेस्ट कर देंगे। बस मैं थोड़ा चेंजेस करने के लिए एरर ना है तो यहाँ पर इस कंपोनेंट का नेम जो है वो टेस्ट कर देता हूँ, क्योंकि मैंने जो इंपोर्ट किया हुआ है उसका नाम भी टेस्ट करा हुआ है। बस इतना ही करता हूँ, कंट्रोल एस से सेव करता हूँ। बाकी जो कंपोनेंट आपको अगर इंपोर्ट करना है उसका तरीका वही है जो बूटस्ट्रैप में था कि इंपोर्ट करना है, जो भी कंपोनेंट करना है उसका नाम यहाँ देना है। फ्रॉम क्या करना है, Material UI कोर तक जाना है, उसके अंदर से जो भी आपको इंपोर्ट करना है उसका नाम लिख देना है। कंट्रोल एस से सेव करते हैं, वापस जाते हैं अपने ऐप पर। यहाँ पर आपको वो ऐप बार या नैप बार वो डिस्प्ले हो जाएगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया किस प्रकार से Material UI के कंपोनेंट को यूज कर सकते हैं और किस तरीके से आप Material UI को इंस्टॉल भी कर सकते हैं। साथ में अगर आपको Material UI के आइकन्स भी चाहिए तो वो भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं इसी तरीके से। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। आप चाहते हैं कि कंपोनेंट्स के बारे में और मैं डिटेल से सारी वीडियोस बनाऊं Material UI की, तो वो भी मैं बनाऊंगा।
उसकी एक अलग से मैं प्लेलिस्ट बनाऊंगा, उसमें सारे मटेरियल यूआई के कंपोनेंट्स के बारे में समझाऊंगा कि किस प्रकार से आप उन सबको अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही है। अगर ये वीडियो पसंद आई तो कृपया इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। अगर इस चैनल पर नए हैं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।